इस बार आक्ष़तरतिया की धूम थोड़ी सी कम लग रही है लेकिन अक्ष़तरतिया तो अक्ष़तरतिया है इसका महत थोड़ी कम हूगया और इसमें आपको क्या करना है वो तो वहीं कवही है हाँ कुरोनावारिस की वज़े से लोगडा towन है और lockdown की वज़े से बाजारों में वो धूम नहीं लेकिन हमारे हिर्दे में तो वही धूम है हम तो वही पूजा करेंगे तो याद रखेगा 26 अप्रेल को बहुत धूम से अक्षरत्रतिया मनानी है और चूकी इस बार आपको बाजार नहीं जादा इसलिए आप अक्षरत्रतिया वैसे मनाएंगे जैसे इतने वर्षों से मैं लगातार आपको मनाने के लिए कह रहा हूँ तो अक्षरत्रतिया आपको कैसे मनानी है यह मैं भी बताता हूँ आपको अक्षरत्रतिया की बधाई देते हैं अज की बात शुरू करूँ लेकिन उससे सब से पहले जरूरी है भगवान परशुराम जी के अवतरन की बधाई देना, तो आप सभी लोगों को भगवान परशुराम जी के अवतरन की बधाई भी मैं देता हूं, अक्षरत तर्तिया ये बहुत महतपूर दिवस है, ये किसी इस दिन की पूजा का परिणाम अक्षय होता है यानि जिसका क्षरण नहीं होता है वैसे भी ये सुना चान्दी खरीदने का दिवस है ही नहीं तो मैया ने कहा कि इस बार जो असली बात है वो करो आप लो तो आप उसी तरीके से पुझा करेंगे जो मैं आपको बताऊंगा तो मैं बता रहा हूं पिछले तेरा चौधा सादों से सुनता कौन है सब सुना खरीदने पहुंसते हैं लेकिन असलियत क्या है और इस बार तो वही असली पूझा करने के लिए आप मजबूर है तो घर में बैठके आपको पूझा करनी क्या है यह मा शक्ति के धरती पर उतारण की वह टिती है जिस टिती पर आप जो भी कार्यरपरारंब करें वह अक्षफल देने वाला होता है इस दिन के लिए तो ये भी कहा जाता है कि आपको किसी भी कार्य को करने के लिए मुहुत देखने की अविशक्ता नहीं है लेकिन ये जिस संधर्वे कहा जाता है वो संधर्व क्या है इस दिन आप अपने जीवन को कहा लेकर जाना है यह धालिए इसकी प्लैनिंग कीजिए इस दिन कुछ विशेश साधना और अनुस्ठान प्रारंब किये जाते हैं क्योंकि ये अक्षय फल देने वाले सद्ध होते हैं तो इस दिन से वो प्रारंब होते हैं भगवान बद्रीनात का कपाट भी इसी दिन खुलता है इसी दिन से उनके दर्शन भी प्रारंब होते हैं तो जीवन में एक लहर है, एक महान संदेश है जिसका प्रारंब इस दिन से होता है, युगों का प्रारंब इस दिन से होता है लेकिन हमने इसे भी बहुत इकता से जोड दिया और तीन चीजें हम करने लग गए, क्या विवा, दूसरी चीज़ करने लग गए, क्या सोना खरी दिना और तीसरी चीज़ करने लगए क्या मकान की या वाहन की डील करना देखे हमेशा एक चीज़ याद रखेगा यदि आप पूजा पाट में रुची रखते हैं तो कि कुछ दिन विशेश अध्यात्मिक गरीती के लिए अध्यात्मिक गरीती के लिए होते हैं और कुछ दिन विशेश भौतिकता और सांसारिकता के लिए होते हैं जैसे नवदूर्गे हैं तो बहुत सारे लोग नवदूर्गे में विवाहा करना शुरू कर देते हैं जबकि नवदूर्गे ब्रहमचर्वे के लिए हैं गाड़ी खरीदना शुरू कर देते हैं जبकि धरती पे शेयन करना होता है मकान खरीदना या ग्रह प्रवेश करना शुरू कर देते हैं जबकि ये नवार मंतर के अनुश्ठान का समय होता है ठीक है, इसी तरिके से अक्षे तुर्तिया, अक्षे पुन के कारे प्रारंब करने का दिवस है ना ये मकान गाड़ी का दिवस है ना ये विभा करने का दिवस है ना ये जिवरात या ने सोने की चीज़े खरीदेने का दिवस है इस चक्कर में बहुत सारे लोग करजा लेकर कुछ सोने की चीज़े खरीदते हैं लेकिन उस सबसे कोई फायदा नहीं कोई लाब नहीं हाँ आप पे एक्सेज पैसा है तो आप रोज सोना खरीदिये सोना खरीदना पाप थोड़ी है आप रोज घर खरीदिये आप रोज गाड़ियां खरीदिये लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आप रोज विवा कीज़े यह नहीं कहूंगा मैं लेकिन अक्षे तुर्तिया के दिन क्या करना है कि समय क्या करना है यह जाने अक्षे तुर्तिया के दिन आपको पाठ करना है आपको पता है महाभारत का लिखना भी इसी दिन प्रारंब हुआ था तो आपको इस दिन कोई भी पाठ करना है या जब करना है इस दिन आप किसी भी पूजा का संकल्प लीजिए या किसी भी अनुस्थान का संकल्प लीजिए और किसी भी सेवा का संकल्प लीजिए क्योंकि ये श्रेस्ट के युग परिवर्तन का दिवस है इसलिए प्रभू किर्पा से, मा की किर्पा से आपके जीवन में भी महाँ परिवर्तन हों ऐसी काम ना कीजिए, ऐसे कार्य कीजिए और उन कार्यों को लिखकर मा के चर्णों में रखी और उन कार्यों में मांग पत्र नहीं होगा, करतब बेपत्र होगा, कि मैं ये कारे करूँगा, या मैं ये कारे करूँगी, और बच्चे या विद्यार्थी, उनके लिए तो सबसे बड़ा नुष्ठान क्या है? अध्यन करना, कुछ ऐसा करना, जिससे वह जीवन में अपने अपने परिवार और समाच के लिए कुछ कर सकें, तो यही आपका नुष्ठान है, तो जिनको मैथमेटिक्स नहीं आती है, वो मां के चरणों में लिखके रखें, कि हम विशेश रूप से मैथमेटिक्स का अध्यन करेंगे, अंग्रेजी का अध्यन करेंगे, हिंदी संस्क जिस विशे में आप कमजोर हैं, वह मां के चरणों में लिखकर छोड़ दीजिए, यह करतब पत्त्र प्रस्तुत करने का दिवस है, यह मांग पत्त्र प्रस्तुत करने का दिवस नहीं है, तो आप कुछ भी ऐसे कारे अवश्य करें, जिससे आपका पुन्न बढ़े, चाहे आप कुछ धन निकाल के रख दीजिए, कुछ अनाज निकाल के रख दीजिए, और उसके बाद जब लॉक्टों पीरिट खत्म हों, बहुत सारे जरूरत मन्दुस्वक समाज में होंगे, उनकी मदद कर दीजिए, अक्षपन की प्राप्ति होगी आपको, यह वो विशेश दिवस है, अब इसको किस समय विशेश पूजा से मनाना है, यह फटाफट नोट कीचे, सब से पहले में आपको मुहत नोट कराता हूँ, अक्षपन तुर्तिया प्रारंब होगी 11 बच के 50 मिनट 25 अपरेल को, लेकिन सूर्यों देते थी आपको मिलेगी 26 अपरेल को, इसलिए जब अनुष्ठान, दान निपन, यह सब आपने एक बच के 21 नट से पूर्व कर लेने हैं, अब पूजा कैसे करनी है, इस दिन मा गंगा का धर्ती पर अफ्तरह हुआ है, तब यह जहनवी नाम से जानी जाती थी, तो सब से पहले पृतन कीजिए, यदि घर में गं गंगा जल से भगवान शिवलिंग हो अगर आपके घर में, तो शिवलिंग और नहीं तो भगवान शिव के चित्र पर वह चीते कुछ मारियेगा, क्योंकि इस वक्त गंगा जल लाके और उसे लोगों में डिस्टिब्यूट करना इसका वक्त नहीं है, फिर कभी कर नहीं तो ये एक अद्वुद उपाय होता है, गंगा जल बाटना, बहुत महत्पून उपाय होता है, गंगा जल, नर्मदा जल, सभी पवित्व नदियों का जल बाटना एक बड़ा महत्पून उपाय माना जाता है, लेकिन अभी ये संभव नहीं है, इसलिए आप अगर घ शुद्ध स्थान से आप लेकर चीटे दे दीजेगा, शिवलिंग हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो भगवान शेवु के चुत्र पर आप ऐसा कर सकते हैं, इनके चल्णों में ऐसा कर सकते हैं, या पूरे चुत्र पर भी ऐसा कर सकते हैं, तो मा गंगा को भी नाम हो गया और उसके साथ साथ आप मा शक्ति के उपासना करेंगे ठीक अब समाने ता लोग इसे चुकि अक्षय तिति है यानि इस दिन जो भी काद प्रारम किया जाता है वो अक्षय रहता है यानि उसका अक्षय नहीं होता वो समापत नहीं होता इसलिए लोगों ने कहा सो सुरू हो जाएगा और बरस्ता ही रहेगा घर चोटा पड़ जाएगा दूसरा घर लेना पड़ेगा बोरे कम पड़ जाएंगे ऐसा हम सोचते हैं मत सोचिए भगवती को प्रसंद कीजिए अगर वह प्रसंद है तो सब वैसे ही आ जाएगा तो मा लक्षमी आधी की उपास अगर आप करते हैं तो बड़ा अच्छा रहता है मा भगला मुखी की उपासना करते हैं तो बड़ा अच्छा रहता है मा सरस्वती की उपासना करते हैं तो बड़ा अच्छा रहता है मा भोनेश्वरी की उपासना करते हैं तो बड़ा अच्छा रहता है मा काली की उपासना कीजिए इसमें तो समस्त महाविद्याय और नवरूप हैं हैं तो आप ये तै कीजिए कि 26 तारिख को सूर्योदे के उपरांथ और एक बच के 21 मिट से पूर सनान आधी करके दान आधी निकाल कर बिना कुछ ग्रण किये आप कम से कम 11 माल आएं कितनी 11 माल आएं आप भगवती के चर्णों में बैठ कर करेंगे आप जमीन पर नहीं बैठ सकते कुर्सी पर बैठ जाईएगा लेकिन अराम से बैठ कर पूरे काग्रता और चंतन के साथ माभगवती के चंतन में रत होकर आप ये कीजिएगा तो आपने क्या किया हुआ अभी तक स्नान किया दान किया फिर भगवान शिव की पूजा करी गंगजल हो तो बहुत अच्छी बात है नहीं हो तब भी ठीक है तिलक आदी अर्पित कीजिए भगवान शिव को और उसके बाद मां का तिलक वन्नन करके और जब कीजिए सिर्फ जब कीजिए आप बाकी बहुत सारी चीज़ों में मत वलजिए जब कीजिए उनके पास बढ़ जाये जाकर और जब कीजिए उनके जिस सुरूप का जब करना है कीजिए नहीं तो नवाण मंत्र से जब कीजिए एक बच के किस मिनट तक ये कर ली जए उसके बाद फिर अनजल ग्रण कीजेगा या सुभा ये सारे काम तो आप सुरियो दे के बाद एक से देड़ घंटे के भीतर ही निपता सकते हैं उसके बाद फिर अनजल ग्रण कीजेगा बहुत दिनों से अच्छे-च्छे कपड़े नहीं पहने होंगे न पहन लीजिएगा अच्छे-च्छे कपड़े पहनिएगा एक दूसरे को कुछ अच्छे-च्छा बना के खिलाईगा प्रसाद रूप में कुछ-कुछ बना के खिलाईगा अच्छी अच्छी बाते कीजिएगा और इस दिन आपको क्या करना है अपने जीवन में बली बनने के लिए वह कीजिएगा किसी के लिए विशेश प्रार्थनाई भी इस दिन आप कर सकते हैं जैसे कोई ठीक हो जाए कोई अच्छा हो जाए या बच्चे अच्छी उनती करें जो भी आपने करना है जिस भी अपने के लिए आप कुछ भगवती से कहना चाहते हो सो कह दीजे इस तरीके से इस बार जो वास्तविक्ता है कुशततिया के पीछे उस वास्तविक्ता से मनाईए और भगवान परशुराम जी का भी तिलकवन्दन इस दिन अवश्र कीजिएगा ठीक एक काम अब आपने और करता है जो आप दान देंगी अगर आपके घर मटका हो बसे तो मिट्टी का मटका ही सबसरेश्ट होता है उसमें अनाज भर कर दान किया जाता है उपर तक भर कर चाहिए वो मटका छोटा हो अगर आप पे धन नहीं है मटका छोटा कर ले लेकिन उपर तक भर कर दान किया जाता है ये दिन खरीदने का नहीं है ये दान करने का दिन है लेकिन अगर मटका नहीं है का तुदान कर दिए ठीक जो लोग कर्ज में डूबे हुए हैं या बहुत परिशानियों में हैं देखे आर्थिक संक्त थोड़ा सा तो बढ़ेगा ठीक है तो वो लोग श्री सुक्त का पार्ट कर सकते हैं लेकिन ये तीन बार करना होता है एक साथ बैठ कर जिन लोगों को प घर में कुछ ऐसी परिशानियों का संक्त है पिता की ओर से संक्त है या आपको नौकरी की ओर से संक्त है तो आदित तहर्दस त्रोत का पाठ सूर्य उदय होने के बाद सूर्य की ओर मुह करके तीन बार लगतार करना है थिक बहुत सारे लोगों की सेहत खराब होगी तो वह है लोग इस दिन नवाण मंत्र का जब करके महा मिरतुंजय का जब चाहें 11 ही बार कर लीजेगा कर लीजेगा और भगवान शुव के चर्णों में बैठकर ये कामना कीजेगा आप स्वस्त हो तो इस प्रकार अनेक अनेका चीज़े आप कर सकते हैं पिछली बार केसी व्यक्ति ने उससे भी पिछली बार से दो तीन वर्षों से वह मुझसे कुछते आ रहे हैं आप क्या करते हैं अक्षयतृतिया पर सम्हानिता पूजा तो बहुत विक्तिगत मामला है लेकिन मैं अक्षर तर्तिया पर केवल माने से जब करता हूँ मैया के चरणों में और गुरु महराज जी जो है उनके चरणों में शपत पत्र रग देता हूँ यह मैं करूँगा और यह मैं कर सकूँ इसके लिए आप मुझे उस काबिल बना दी दी बस उस फिर दान कर दोता हूँ मैंने तो जीवन में आज तक वोई धातू नहीं खरी दी किसी विक्रिसम की फिर दान कर देता हूँ जो बन पड़ता है दान कर देता हूँ और आशिरवाद ले लेता हूँ जो मेरा दान सुईकार कर रहा है वो मेरे पन बढ़ा रहा है उससे में फिर हाजों के आशिरवाद ले लेता हूँ छोटी कन्याओं को दान कर देना, बड़ा अच्छा लगता है, तो उनको कुछ जो बंद परता है, सुदे जिता है, बस यहीं कुछ अब उनकी बात दिन का है आज, जनम दिन, जनम दिन की विशेश रूप से बहुत सारी शुप काम दाएं आपके आगे आने वाले महीने बहुत अच्छे हैं, को मेनत करें, आपको विशेश लाब हो सकता है, लेकिन दो तीन बातों का बहुत ख्यार लगता होगा, पहली चीज़ जल्दबाजी में घल्ट डिसोजिन लेने से आर्थिक नुकसान उठाएंगे, दूसी चीज़ यह है, आपके कुछ खास रिष्टे, इसमें मित्र भी आते हैं, रिष्टदार भी आते हैं, यह आपसे खफा हो सकते हैं, जिसकी वज़े से आपको काफी दुख उठाना पड़ेगा, और तीसी चीज़, आप किसी के बारे में कुछ ऐसी बाते कह देंगे, जिसकी वज़े से अगले बहतर होगा, लेकिन कैसा बहतर? चार कदम आगे, तीन पीछे, चार आगे, तीन पीछे, उसके बाद सप्टेंबर से लेकर अगली मही तक का जो समय होगा, वो बहुत अच्छा होगा, और उसमें भी सेप्टेंबर, ऑक्टूबर, नवंबर, उसके बाद फरवरी, ये जो समय होंगे, ये समय बहुत अच्छे होंगे, इसमें कुछ भी आपकारे शुरू करते हैं, तो बढ़ा अच्छा रहेगा, उपाएक के तौर पर आपने प्रते दिन आयम, हरीम, क्रीम, क्रीम, नमस, चंदिकाय का जब करना है, कितना जब करें, ये अपने समय के माला तो अवश्य कीजेगा, और एक बात का ख्याल ज़रूर रखना है आपको, कि हर पंचमी को, और अश्टमी को, इन दोनों तितियों को, आपने छोटी बच्चियों को भोजन अवश्य देना है, उस भोजन में कुछ खटी बिटी चीज अवश्य होनी चाहिए, आल दा लेकर थोड़ा ध्यान रखने की ज़रूरत है, मन थोड़ा सा परशान रहेगा, आप एम रहीम टेम नमस चंडिकाये का जब जरूर कर लीजेगा, मित उन राश्य के लिए समय ठीक है, लेकिन भागते दौरते थोड़ा सा ध्यान जरूर रखेगा, गंगर पताय नमा का करने, सिंग राशी के लिए समय अनकूल है, थोड़ी सी मेहनत जरूर ज़रूर ज़्यादा रहेगी, लेकिन कारे आपके बनेंगे, सूरे को जल अवश्य दें, कन्या राशी के लिए ये समय जदबाजी में काम करने का बलकुल नहीं, धैरे रखिएगा, और इस दिन जरूर कर दें, बश्यक राशी के लिए समय अच्छा है, आपको लाभूतावा दिखाई दे रहा है, लेकिन इस दिन दिन लोगों को रख्त या हिर्दय या पेट संबंदी व्यादिया है, वो विशेश रूप से प्रतना रखियेगा, भोजन हलका रखियेगा, बाहर जान से चलने की जरूरत है, इस दिन किसी से जलवाजी में कोई ऐसी बात मत कह दीजेगा, जिस से निंदा हो, प्रतुश्चा की हानी हो, और आपके कारें बनते हुए रुक जाएं, इस दिन उड़त की डाल निकाल कर रख लीजेगा, जब समय नुकूल आवे तो दे दीजेगा किसी को, कुम राशी के लिए ये समय अच्छा है, कुम मेनद करें, आगे बढ़ें, लेकिन जिन लोगों को सांस के दिक्कत रहती है, सर और आख के दिक्कत रहती है, वो अपना ख्यार भुशे शूप से करें, नमश्रुआ का जब आवशे कर लीजेगा, मीन राशी के और इस दिन आदर तर्दे स्टूद का पार्ट ज़रूर करनी जेगा, तो आज खूप सारी बात चीत हो गई, जो मैंने आपको बताया, उसका ख्याल ज़रूर रखिएगा, और अक्षर तुर्तिया की तैयारी अपीशे करनी शुरू करनी जेगा, चलता हूँ, राम राम नमस्कार, और हाँ इस बात का ध्यान तो जुरूर रखिएगा, रामायर देख रहे हैं आप, बड़ी मुश्कल से, मिहनत से तयार कर रहे हैं, आप देखेंगे, महनत सफ़ल हो जाएगी, और आप सीख रहेंगे, तो हमें भी अक्षर पुन्न में ज आप सभी लोग प्रभूर श्री राम जी के बारे में गहराई से जानना चाहते होंगे, आप ये जानना चाहते होंगे कि उनका जन्म कब हुआ, आप ये जानना चाहते होंगे कि वो पढ़े लिखे थे कि नहीं थे, आप ये ज़रूर जानना चाहते होंगे कि उनको क्रोड आता था कि नहीं आता था अब ये भी जानना चाहते होंगे कि उनका स्वेंबर हुआ था कि नहीं हुआ था क्या आपको पता है उस धनश का रहसे क्या आपको ये जानने की जिग्यासा है कि सीता माया क्या दो थी हनमान जी के बारे में भी आप जानना चाहते होंगे क्या उनक था आप ये जानना नहीं चा压ते कि वो लक्षमार रेखा थी कि नहीं थि और Thie सीता जी की घ्री पर इक्ष्ण क्या हूई थी किया कोई ऐसा धोबी था जिसने राणीसी टा को निकलवा दिया हो लवकुष के बारे में कोई प्रामानिक जानकारी है आपके पास ये बहुत सारे प्रशन आपके दिमाग में ऐसे होंगे मैं प्रतुने करूंगा उन प्रशनों का उत्तर देने के लिए जरूर देखिएगा चौधा दिन तक लगतार मेरे यूट्यूब चैनल पर मेरे राम